दोस्तों मैं ग्रांटी देता हूं कि आप अपने यूटूब चैनल पर चाहे जितना वीडियो डालना चाहते हों आप डाल सकते हों लेकिन ये पांच सेटिंग्स की बिना आपकी चैनल बिल्कुल बेकार है दोस्तों दिखे कुछ लोगों को पाता है कि मैं यूटूब से इंकम करता हूं मेरा और एक चैनल है और जो लोगों को पाता नहीं मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि देखिए मेरा एक पुराना चैनल है और उस चैनल से यूटूब से मेरा इंकम होता है और उस चै मैंने settings compare किया है मुझे पाता चला है कि मैंने खुद गलती किया है इसलिए मेरा ये channel grow नहीं हो रहा है तो आखिर दूस्तों ये पाज settings most important होता है YouTube के लिए जैसे कि एक mobile phone देखे बिना settings से नहीं चलता है क्योंकि होर एक mobile phone में एक settings application होता है बिना settings से एक mobile phone नहीं चलता है तो सेम दूस्तों एक YouTube channel बिना settings से आप grow नहीं कर पाते हो इसलिए दूस्तों आपको ये settings करना काफी ज़रूरी होता है तो दूस्तों आज किस वीडियो में आप लोग को ये past settings में दिखाने वाला हूं और साथ में दूस्तों ये भी में दिखाने वाला हूं कि मेरा जो पूराना channel है कितना income होता है सो दूस्तों देखिए मैं skin record जो है open करता हूं उससे पहले दूस्तों मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर आप fast time यानि की पहली बार मेरा वीडियो को देख रहे हो तो भाई मेरी channel को ज़रूर subscribe करना है अगर subscribe भी नहीं करना चाहते हो तो भाई मेरे लिए एक like तो किजिए तो मैंने skin record जो है on कर लिया है अगर आप YouTube पर search करोगी तो आपको मिलेगा यहाँ दिखे मेरा वीडियो के list है आप देख सकते हो जैसे कि मैं analytics पर click करता हूं तो यहाँ भी आप देख सकते हो कि देखिए 1.4 lakhs views आ रहा है तो यह चीज तो आपने देख लिया है यहाँ दिखे मैं revenue पर click करता हूं तो revenue भी आप देख लिजे चैसे कि दोस्तो यहाँ आप दिखे dollar की sign है इस वीडियो पर मुझे इतना dollar मिला है यह चीज आप देख लिजे उसके बाद दोस्तो उस settings की बारे में हम बात करते हैं कि यह settings क्या होता है तो settings करने के लिए दोस्तो सबसे बड़ी जो problem है बड़े-बड़े YouTubers, चूटे YouTubers को यह सिखाना नहीं चाहते है तो आज मैं यह चीज आप दो की सत में share करना चाहता हूं settings करने के लिए दोस्तो आपको क्या करना है Chrome browser open करना है Chrome browser open करने की बात दोस्तो Chrome browser की बीना आप यह settings नहीं कर सकते हो YT studio से यह settings नहीं होता है search bar में आपको type करना है studio.youtube.com इतना है type करके search करना है जैसे कि दोस्तो यहाँ देखे YouTube की logo है तो मैं इस logo पर click करता हूं क्योंकि studio.youtube.com आप यहाँ search bar में देख सकते हो जैसे दोस्तो आप search करेंगे उसके बाद दोस्तो YouTube की जो dashboard है dashboard आपकी समय open होता है सबसे main जो मतलब important settings है दोस्तो important settings काफी लोग यह समझते नहीं और उल्टा सीधा settings कर लेते हैं इसलिए video पर views नहीं आता है दोस्तो आपको मैं यह चीज़ कहना चाहता हूँ कि मैंने code मैंने गलती किया है सो यहाँ दिखिए dashboard जो है open हो चुका है निचे दोस्तो एक settings देख सकते हो जैसे कि left side निचे आप देखिए जैसे कि यहाँ दिखिए एक settings है इस settings पर आपको click करना है जैसे दोस्तो आप इस settings पर click करेंगे click करने के बाद दोस्तो यहाँ दिखिए आपको भी पता होगा कि यहाँ channel की settings होता है लेकिन settings तो आपने कर लिया है लेकिन जो settings आपको सोही करना है आपने उल्टा कर लिया है इसी की बज़े से आपकी वीडियो पर views नहीं आ रहा है चैनल गो नहीं हो रहा है सबसे पहले तो दोस्तो जनारेल USD डोलर यह तो रहना चाहिए निचे दिखिए चैनल चैनल पर click करना है जैसे दोस्तो आप चैनल पर click करेंगे यहाँ दोस्तो दिखिए फास्ट जो सेटिंग है दोस्तो देखिए आज मैंने यह टेक किया है मुझे यह मतलब याद नहीं आ रहा है इसलिए मेरा यह प्रोब्लेम हुआ है बरना मेरे यह चैनल जो है बहुत पहले मतलब ग्रो करना शुरू करता है शायद दोस्तो मैं एक चीज आप लोग को ट्रीक बताना चाहूंगा कि लोग आकिर कैसे इतना जल्दी चैनल जो है ग्रो कर लेता है इसके लिए दोस्तो यहाँ देखिए बेसिक देखिए यहाँ देखिए बेसिक ओप्शन्स पर रहे और सबसे पहले तो country of residence जो है इंडिया तो आपको पता है select करना है निचे थी कि यह चैनल की जो keyword है इसमें काफी लोग बहुत ही चला की करता है मैंने आज किया है आप लोग को मैं बिलकुर खुल कर बताने वाला हूं देखिए मैं इस चैनल की उपर YouTube related tips and treat provide करता हूं आप लोग को तो खासकर दूस्तों क्या हता है कि चैनल keyword यानि कि इस keyword से YouTube को पता चलता है कि आप इस चैनल पर क्या वीडियो आपलेट करने वाले हैं क्या लोग को सिखाने वाले हैं यहाँ जो भी चीज आप लिखेंगे उस पर दूस्तों YouTube ने डिपेंड करता है कि ये बंदा या ये creators लोग को ये चीज सिखाना चाहता है तो दूस्तों दिखेंगे मैं जरा जूम करता हूं और मैंने क्या के यहाँ डाला है आप लोग देख लिजे क्योंकि मैं YouTube related इस चैनल पर वीडियो आप लोट करता हूं चीज चैनल पर आप वीडियो देख रहे हूं सबसे पहले तो दूस्तों मैंने क्योड पर लिखा है टेक आएंडी शाहिद YouTube चैनल ये तो हर एक creators डालता है इसके बाद दूस्तों दिखे टेक आएंडी शाहिद इसके बाद दूस्तों मैंने यहाँ टाइप किया है मनुजदे यह मतलब एही से चला की करना शुरू हुआ है इसके बाद दिखे टेक निकल योगी टेक चेंपियन सपोर्ट और इसके बाद मैंने क्या डाला है YouTube Tricks, जो बड़े-बड़े Creators है, बड़े-बड़े Creators की, मतलब यह QR जो है मैंने आज Recharge किया है, मैंने देखा है, उसके बाद मैंने यहाँ डाला है, क्योंकि उस टाइम तो मेरा पुराना चैनल है, जैसे तेसे ग्रो हुआ है, क्योंकि उस यहाँ डाला है, मैंने यहाँ डाला है, जो मैं इस टोपी की उपर वीडियो डालूँगा, तो सबसे पहले, जो जब सास करेंगे ना, तो सबसे बड़े मेरी वीडियो आ सकता है, उसके बाद नेक्स जो है, दूस्तों देखे, स्पेडिंग या, Creators 2.0, ब्यूज कैसे बड का यूटूब और देखीये, यहाँ चीज आपको में जो क्यूआज है, जो चलिल के की यूटर है, इस पर आपको डालना होगा, जो आप आपकी चेरे, modulation की लायक होंगे उसके बाद दूस्तो उस ताइम आपको modulation के लिए मतलब send करने से पहले दूस्तो ये keyword आपको delete करना होगा ये चीज याद रखना है तो दूस्तो ये main होता है इससे क्या होता है कि आपकी चले की जो growth है काफी high होता है तो एक चीज आप आप लोग को मैंने बता दिया है इसके बाद दूस्तो निचे दिखिए कि यहां दूस्तो दिखिए basic option है और second जो है दुस्तो advanced चलिए दुस्तो गलत options पर मैंने क्लिक कर दिया है देखिए देखिए यहाँ दिखे second जो option है advance, advance for आपको click करना है, जैसे दूस्तों आप advance for click करेंगे, उसके बाद दूस्तों यहाँ निचे scroll run करना है, निचे scroll run करने की बाद दूस्तों यहाँ आप एक options देख सकते हो, जैसे कि दूस्तों यहाँ आप देखिए clip, click allow viewers to clip my content, अगर आपने यह जो tick mark है, अगर आपने हटा दिया है, रिमूब कर दिया है, तो आपकी वीडियो पर views आने में, मत्कॉम आने की chances ज्यादा होता है, यहाँ निचे अगर आप read करोगे, तो आपको भी पाता चलेगा, कि यह जो है tick करने की कितना फायदा होता है, कितना ज्यादा फायदा ह होता है, और कितना loss होता है, आप कूद, एक बार आके read कर लिजिए, यह जो है clips, allow viewers to clip my content, उसके बाद दुस्तों यह cancel करना है, यह मतलब tick mark कर रखना है, इसके बाद दुस्तों आपको क्या करना है, बेक साइट, लेफ साइट पर देखना है, upload default, upload default पर click करना है, जैसे आप upload default पर click करते है, दोस्तों दिखिए, मैं original जो मैंने settings किया है, वो चीज आप लूग को मैं दिखा रहा हूँ, इसमें ना ही मैं कुछ कर रहा हूँ, ना ही कुछ इन भी नहीं है, देखके सबसे पहले title, basic info जो option है, इस option पर सबसे पहले title, तो title तो होर एक वीडियो पर एक एक title होता है, इसलिए title पर कुछ भी नहीं लिखना है, निचे दिखिए दूस्तों description, description पर जो भी आपका Facebook link, Instagram link, सो भी link डालना चाहते हो, आप डाल सकते हो, जैसे कि मैंने सब कुस डाला है, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ दिखिए description पर मैंने link डाला है, Facebook, Instagram, Twitter, और Telegram link, सार दिखिए tag, tag पर दूस्तों आपकी channel की 2-3 tag यहाँ डालना है, मैंने 3 tag डाला है, अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, otherwise आप चूड़ सकते हो, second चोड़ सकते हो, second चोड़ दूस्तों जैसे कि यहाँ आप देखिए basic और second जो है advanced settings, आपको क्या करना है, advance पर click करना है, जैसे automatic capture and key moment, यह आपको हमेशा tick mark रहना चाहिए, अगर आप गलती से यह untick कर देता हो, तो आपकी नसिब बहुत खरब होने वाला है, निचे दिखिए license, license जो है दूस्तों, यह आप creative common license राख सकते हो, standard भी राख सकते हो, उसके बाद दूस्तों, यहाँ दिखिए main settings है category, category दूस दूस्तों मैं एक चूटा सा example आप लोग की सामने में देना चाहता हूँ, जैसे कि दूस्तों माल लिजिए आप education, मतलब entertainment video upload करते हो, और आपने select किया science and technology, तो यहाँ दूस्तों YouTube ने यह पता लगाता है, कि आप तो यहाँ select किया है entertainment, तो जब आप video upload करते हो, तो entertainment जो आप लेट करते हो, तो क्या take video entertainment जो लोग देखना पॉसंद करते हैं, क्या आपकी video देखेंगे, बिल्कुल ही नहीं देखेंगे, इसलिए आपको सोच समस्के यह settings करना है, जैसके मैं science and technology चूज क्या है, क्योंकि मेरा take related channel है, निचे और भी important है, देखे दूस्तों यहाँ आ करते हो, Hindi language से, और आपने यहाँ choose क्या है English, क्या जो लोग English, Hindi समझ में नहीं आता है, तो जैसे ही आप यहाँ select करेंगे, देखेंगे, English और आपने वीडियो में shoot करते हो, Hindi, तो YouTube को लगता है कि आपने English, मतलब वीडियो पर shoot किया है, तो English जो लोग देखना पसंद करते है, तो YouTube ने English वालों की सामने आपके वीडियो मतलब पेश करता है, recommend करता है, तो क्या Hindi बसा English वालों को समझ में आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, याद रखना है, निचे और एक चीज़ देखें दोस्तों, देखें, title and description language, आपको यहाँ हमेशा English choose करना है, क्योंकि YouTube की जो algorithm है, जो mechanism है, mechanism की साथ, algorithm की साथ, English जो language है, हमेशा connect होता है, otherwise बाकि जो language है, connect मतलब इतना ज्यादा connect नहीं कर पाता है, इसलिए आपको हमेशा English, English choose करना है, और जब आप title लिखेंगे, तो यह कुशिश करना है, कि English में title लिखने की कुशिश करना है, और description, यह दूनों चीज करना है, तो भी जाके दूस्तों YouTube की साथ, आप ज्यादातर connect हो पाऊगी, और आपकी channel grow करने में काफी मदद करेगा, तो यह दूस्तों यह 5 settings है, दूस्तों आपको हमेशा याद करके, सोच समझ के, यह settings करना है, तो दूस्तों I hope यह video काफी पसंद आया होगा, वीडियो प नई